जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर सैन्य लाडो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy में। आज का ये वीडियो स्पेशली SSC GD वाले छात्रों के लिए है जो बिलोंग करते हैं ओडिशा से। बहुत सारे बच्चे जो उड़ीसा वाले हैं हमारे एकेडमी में भी है और बहुत प्यार भी मिलता है, इसीलिए स्पेशल मैं आप सबके लिए ये कट ऑफ का वीडियो बना रहा हूँ। साथ ही आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन भी है, जिन बच्चों के नंबर अच्छे हैं उनको प्री मेडिकल टेस्ट कराना चाहिए और एक तारीख से हमारी एकेडमी में प्री मेडिकल टेस्ट शुरू हो रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि प्री मेडिकल टेस्ट कराएं तो आप एकेडमी आ सकते हैं लाडलो, ठीक है। तो अब कितने नंबर पर आपकी फिजिकली कट ऑफ रह सकती है, कितने नंबर पर आपकी फाइनल मेरिट रह सकती है, इसके बारे में ये वीडियो। साथ ही अगर आप फिजिकल की तैयारी करना चाहते हैं तो भी एकेडमी आ सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल करके पूरी जानकारी ले लीजिए लाडलो। बात करते हैं कि फिजिकली कट ऑफ पिछली बार उड़ीसा से जो हाईएस्ट गई थी जनरल कैटेगरी से और जनरल डिस्ट्रिक्ट से, ना कि नक्सल डिस्ट्रिक्ट से, वो गई थी चौवालीस। तो सर इस बार कितनी जा सकती है? तो मैं बोलता हूँ इस बार जिस बच्चे के 68 नंबर या 66 से ऊपर नंबर है वो फिजिकल के लिए क्वालिफाई हो जाएगा अगर वो जनरल कैटेगरी से भी है। यानी जिस बच्चे के 66 नंबर है उसको फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए। अगर आप एसटी कैटेगरी की या नक्सल एरिया से हैं या लड़की है तो आपके अगर 50 से ऊपर नंबर है तो भी आपको फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए। ध्यान रखिए इस बार, क्योंकि पिछली बार कितनी गई थी 31 नंबर, यानी जिस बच्चे के पिछली बार 100 में से 31 थे उसको फिजिकल के लिए बुला लिया गया था, ठीक है। अब बात करते हैं 2021 में हाईएस्ट जो मेडिकल की कट ऑफ गई थी वो सेम ही नंबर पे गई थी, उसमें वृद्धि हुई नहीं, ठीक है। और लड़कियों में भी थोड़ी सी वृद्धि हुई थी, यानी लड़कियों में पिछली बार 5 अंक की वृद्धि हुई थी, लेकिन लड़कों में जो फिजिकल कट ऑफ और मेडिकल कट ऑफ बिल्कुल समान रही थी, ठीक है। अब कितने नंबर वाले का फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा इस बार उड़ीसा से, तो बात करते हैं सबसे पहले जनरल कैटेगरी की। देखिए BSF में की गई थी इक्यावन, सीआईएसएफ की 60, एसएसबी की बावन, ITBP की 50 और एआर की चौपन। यानी अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं इस बार और अगर आपने 85 नंबर आपके आ रहे हैं या 85 के आसपास, यानी 84, 83 या 86 के आसपास नंबर है, तो आप फाइनल मेरिट तक जाएंगे और पूरे पूरे आपके चांस है इस बार जॉब लगने के SSC GD के द्वारा, यानी आपका सिलेक्शन होने के पूर्ण चांस है, ठीक है। अगर आप एसटी कैटेगरी या नक्सल एरिया से, तो देखिए पिछली बार गई थी 40, 48, 41 और 43, यानी पिछली बार जिस बच्चे के 64 नंबर थे और वो अगर नक्सल एरिया से या एसटी कैटेगरी था तो उसका सिलेक्शन हो गया। तो इस बार, तो इस बार कहने का मतलब है नहीं, पिछली बार कहने का मतलब 40 नंबर थे, इस बार जिसके 64 नंबर है या 66 से ऊपर नंबर है, अगर वो एसटी कैटेगरी से है या एससी कैटेगरी से, तो उसके पूरे पूरे चांस है सिलेक्शन होने के लाड दो, ठीक है।
अब देख लीजिए, अगर आप S T S T category से, अगर आपके 66 नंबर है या इससे ऊपर नंबर है तो आपके तो पूरे चांस है फाइनल मेरिट में सिलेक्शन होने के, ठीक है। और अगर आप जनरल कैटेगरी से तो आपके उड़ीसा से कम से कम मेरा ये मानना है पिचासी से ऊपर और नब्बे के आसपास नंबर होने चाहिए, तो आपका काम बन गया मान लीजिए। अब आप अपने नंबर कमेंट बॉक्स में बताइए लाडलो। जय हिंद, जय भारत।